नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल FLAMETARGET में आपका स्वागत है। कृपया जो लोग नए हैं चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, जिससे हमारा आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, आज हम संघ इकाइनोडर्मेटा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले संघ इकाइनोडर्मेटा क्या होता है। संघ इकाइनोडर्मेटा के बारे में हम लोग जानेंगे। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले देख लिया जाए इकाइनोडर्मेटा क्या होता है। ठीक है, तो इकाइनस का अर्थ होता है स्पाइनी अर्थात कंटकीय या कांटा, और डर्मा का अर्थ होता है स्किन अर्थात आवरण या त्वचा होता है। ठीक है, अर्थात इस संघ में ऐसे जंतु पाए जाते हैं जिनके शरीर पर कंटिकाएं होती है या फिर इनका शरीर कंटिकाओं के आवरण से ढका होता है। ठीक है दोस्तों, इन ऐसे जंतु पाए जाते हैं इनके शरीर पर जिसमें कंटिकाओं के आवरण से ढका होता है, ये क्या कहलाते हैं? इकाइनोडर्मेटा संघ के सदस्य कहलाते हैं। ठीक है, अब देखेंगे इसके प्रमुख लक्षण क्या है। ठीक है, इसके जो जनरल कैरेक्टर्स हैं ये क्या है। तो पहला देख लेते हैं क्या है। इकाइनोडर्मेटा केवल समुद्र में पाए जाने वाले पंचतई अरीय सममित यानी कि पेंटामेरस रेडियल सिमेट्री वाले ड्यूटेरोस्टोमी, यूसिलोमेट और यूमेटाजोआ होते हैं। ठीक है, जिनकी देह भित्ति कैल्शियम युक्त कंटिकाओं की उपस्थिति के कारण क्या होती है? खुरदुरी होती है। ठीक है दोस्तों, आगे देखेंगे क्या है। आगे कह रहा है कि जो है नेक्स्ट पॉइंट, इसमें इसमें शीर्ष तथा अस्पष्ट मस्तिष्क नहीं होता है। क्या होता है? इसमें जो है शीर्ष तथा अस्पष्ट मस्तिष्क नहीं होता है। नेक्स्ट कह रहा है कि इसमें रुधिर परिसंचरण तंत्र जो होता है वो अल्प विकसित होता है। ठीक है, कम होते हैं, अल्प विकसित होते हैं। नेक्स्ट कह रहा है, नेक्स्ट है इस संघ के जंतु एकलिंगी होते हैं। क्या होते हैं? एकलिंगी। इनमें पुनरुद्भवन की अपूर्व क्षमता होती है। क्या होती है? पुनरुद्भवन की अपूर्व क्षमता होती है। ठीक है दोस्तों, जैसे एक कोई एक जंतु है उसको अलग अलग स्थानों से काटने पर वह पुनः जुड़ जाता है, तो उसे क्या कहते हैं? उसे पुनरुद्भवन कहते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि इसमें जल संवहन तंत्र उपस्थित होता है। क्या होता है? जल संवहन तंत्र जो होता है ये इसमें प्रेजेंट होता है। ठीक है, आगे देखेंगे क्या है। आगे कह रहा है कि इस संघ में श्वसन के लिए विभिन्न रचनाएं पाई जाती हैं। क्या होती है? श्वसन के लिए बहुत सारी इसमें संरचनाएं होती हैं, जैसे नालपाद यानी कि ट्यूब फीट, वृक्ष, वर्षा आदि होती है। ठीक है, आगे देखिए क्या है। आगे कह रहा है कि यह छिछले समुद्र में पाया जाने वाला इकाइनोडर्म यानी कि तारा मीन होती है। ठीक है, आगे कह रहा है कि इस संघ में संघ जो इस संघ इकाइनोडर्मेटा का जो सदस्य होता है इसमें हृदय तथा संवेदी अंग नहीं पाए जाते हैं। ठीक है, संवेदी अंग इसमें नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है। नेक्स्ट कह रहा है कि संघ इकाइनोडर्मेटा के जंतु जो तारामीन मछली, समुद्री खीरा, समुद्री अर्चिन, होलोथुरिया आदि ये संघ इकाइनोडर्मेटा के जंतु कहलाते हैं। ठीक है, आगे अब देखेंगे संघ तारामीन मछली या संघ इकाइनोडर्मेटा के जो सदस्य होते हैं तारामीन यानी कि स्टारफिश, इसके वर्गीकरण को हम देखेंगे क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले इसके वर्गीकरण को जानेंगे। वर्गीकरण में किंगडम क्या है, किंगडम इसका एनिमलिया होता है, फाइलम इसका इकाइनोडर्मेटा है, क्लास इसका एस्टेरॉइडिया है और इसका जो ऑर्डर होता है वो पोर्सिल पोर्सिपुलेटा है। ठीक है, क्या है, पोर्सिपुलेटा है। ठीक है, अब देखेंगे एस्टेरियास की जो स्ट्रक्चर यानी कि जो इसके संरचना होती है एस्टेरियास की, इसके बारे में हम जानेंगे। तो पहला क्या कह रहा है, पहला पॉइंट इसका है कि सितारा मछली समुद्र की पथरीली सतह पर रेंगती पाई जाती है। कहाँ पे? समुद्र की पथरीली सतह पर रेंगती पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, इसका शरीर चपटा होता है तथा इसमें पंचभुजाएं होती है, इसलिए इन्हें क्या कहते हैं, इन्हें पेंटामेरस कहते हैं या पंचतई कहा जाता है। ठीक है, आगे देखिए, आगे कह रहा है कि इस संघ के प्राणियों में नर व मादा जननांग अलग अलग जंतुओं में पाए जाते हैं, यानी कि जो इसके मेल और फीमेल जो है ऑर्गन्स होते हैं वो अलग अलग जंतुओं में अलग अलग स्थानों पर पाए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि इसके शरीर पर चूसक होते हैं। क्या होता है, इसके शरीर पर जो हॉस्टिया होता है चूसक होते हैं, जो चलन में यानी कि जो लोकोमोशन होता है यानी कि जो मूवमेंट करते हैं तो ये उसमें क्या करते हैं, सहायता करते हैं। पूरे शरीर पर इनके कंटिकाएं पाई जाती है। ठीक है, इनके शरीर पर, पूरे शरीर पर कंटिकाएं पाई जाती है। ठीक है, इसमें देख लीजिए ये जो स्पाइंस है ये इसकी कंटिका है और ये जो है ये आर्म इसकी भुजाएं होती है, ये एनस है और ये बीच वाला जो पोर्शन होता है ये सेंट्रल, इसका सेंट्रल डिस्क है। ठीक है, आगे ये मैट्रीपोराइड होती है। ठीक है, आगे देख लेते हैं, आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है कि इनका कंकाल शुष्क पाउडर के रूप में कैल्शियम युक्त उर्वरक के रूप में काम आता है। किसमें? शुष्क जो है शुष्क पाउडर के रूप में जो कैल्शियम युक्त उर्वरक होता है उसके रूप में काम आता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि कुछ जगहों पर सितारा मछली भोजन के रूप में काम आती है। ठीक है, कुछ जगहों पर जो सितारा मछली होती है वो भोजन के रूप में काम आती है। तो ठीक है दोस्तों, चलिए आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। यदि वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब और लाइक कीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए। नमस्कार।